Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए एक छोटी सी मोटिवेशनल वीडियो लेकर के आए हैं कि आने वाला जो नया साल है वो आप लोगों के लिए या यूपी वालों के लिए कैसे सौगात साबित हो सकता है, तो उसके बारे में बात करेंगे। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले कई बच्चे तो ये जान रहे हैं और ये बोल रहे हैं कि सर यूपी जेल वार्डर की Cutt Off आपने इतनी कम बताई है तो Cutt Off कम क्यों रहेगी। तो देखो, Cutt Off कम रहने की वजह यही है कि मैंने जो आप लोगों को पोल प्रोवाइड करवाया था जिसमें लगभग तेरह हज़ार बच्चों ने भाग लिया है, उस पोल में लगभग बच्चों ने यही बोला है कि मैं साठ से सत्तर क्वेश्चंस ही करके सही आया हूँ, ठीक है ना। तो इस हिसाब से मैंने आपको बोला कि Cutt Off आपकी रहेगी कम, और बच्चों ने बहुत ज़्यादा कम, यानी कि ये समझ लीजिए कि चालीस परसेंट स्टूडेंट ने ही यूपी जेल वार्डर के एग्ज़ाम में भाग लिया, इस वजह से Cutt Off मैंने कम बताई, ठीक है। अब बात करते हैं कि और Cutt Off के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं यूपी जेल वार्डर की, तो आप मेरी दो वीडियो बनाई हुई हैं, तो उन दोनों वीडियो को देख लीजिएगा, तो आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि ये वीडियो मेनली और मेनली हम आप लोगों के लिए मोटिवेशन करने के लिए लाए हैं, ठीक है। क्योंकि देखो, आप लोगों के लिए दो हज़ार इक्कीस में UPSI और उत्तर प्रदेश लेखपाल की भर्ती हंड्रेड परसेंट आनी है। हंड्रेड परसेंट क्यों कह रहा है, क्यों कह रहा हूँ मैं, क्योंकि देखो बच्चों दो हज़ार बाईस में है इलेक्शन और इन्हें UPSI की वैकेंसी तो बहुत बार लानी ही पड़ेगी। क्यों लानी पड़ेगी? क्योंकि उत्तर प्रदेश प्रोन्नति बोर्ड के अध्यक्ष जो हैं वो आर के विश्वकर्मा जी, उनका जब जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ उन्होंने खुद बोला कि वैकेंसी आने ही वाली है या अभी एक महीने में आ जाएंगी, दो महीने में आ जाएंगी, और अगर आप ये नहीं लाए तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी इनको, ठीक है। तो दो हज़ार इक्कीस में तो आप बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सी ओ टी के साथ सम-, मान करके चलें कि आपकी जो वैकेंसी है UPSI की आ जाएंगी। यूपी लेखपाल आप सभी लोग जानते हैं कि यूपी ट्रिपल एस सी के थ्रू आएंगी। अब यूपी ट्रिपल एस सी की जो असमंजस बनी हुई है बस वही पीईटी प्रक्रिया वाली, कि पीईटी की प्रक्रिया जो लागू होनी है उसके ऊपर अगर लागू हो गई तो लेखपाल की वैकेंसी उसी आधार पर ली जाएंगी, और लागू नहीं हुई है तो आपकी जो जिस तरीके से लेखपाल की वैकेंसी आप लोगों की अभी तक ली जा रही थी, भर्ती किए जा रहे थे, उसी हिसाब से की जाएगी। तो आपकी ये जो दो वैकेंसी हैं ये हंड्रेड परसेंट आनी ही है। तो ये यूपी वालों के लिए बहुत ही अच्छा मौका है। और कई बच्चे यहाँ पर कमेंट करेंगे सर यूपी पुलिस कांस्टेबल का तो आपने बताया ही नहीं है। अब देखो, मैं इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि दोस्तों आर के विश्वकर्मा जी का जब भी इंटरव्यू हुआ तो एक इंटरव्यू में उनसे पूछा गया था कि यूपी पुलिस कांस्टेबल की और इक्यावन हज़ार वैकेंसी आएंगी, तो उन्होंने खुद बोला था कि ऐसा शासन की तरफ से अभी कोई भी मंजूरी नहीं है, ठीक है ना। तो अभी उनके पास भी न्यूज़ नहीं है, तो मैं क्यों आपसे झूठ बोल दूं कि हाँ भैया दो हज़ार इक्कीस में आएंगी या दो हज़ार बाईस में आएंगी। फिलहाल ये जो दो वैकेंसी मैं आपको बता रहा हूँ ये हंड्रेड परसेंट सी ओ टी के साथ बोल रहा हूँ। लेखपाल तो फिर भी मैं बोल सकता हूँ, लेकिन UPSI की तो बिल्कुल आने ही है, आप ये समझ के चलिए। तो आपके लिए नई साल बहुत अच्छा साबित हो सकता है। दो हज़ार बीस तो आप सभी लोग जानते हैं कि लगभग कोरोना वायरस के कारण ये चला ही गया है, इसको तो आप ये समझ लीजिए कि डिलीट ही कर दीजिए। आप दो हज़ार इक्कीस में अच्छे से तैयारी कीजिए।
अब अब आप अपने ऊपर काम कीजिए, अगर आप अपने ऊपर काम करेंगे ना तो नौकरी खुद ब खुद तुम्हारे पास आएगी, ठीक है। लेकिन दोस्तों एक बात और बता दूं, दोस्तों अगर आप यूपीपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं तो अनअकैडमी पर फाउंडेशन कोर्स चलाया जा रहा है जो कि 29 दिसंबर में से स्टार्ट भी हो चुका है। इस कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आप वहां पर जाके एनरोल कर सकते हैं। अगर आप इस कोर्स को परचेज करने के लिए इंटरेस्टेड हैं तो आप अप्लाई कोड, एक कोड अप्लाई कीजिएगा Indian Study, तो इसको आपको अप्लाई करने के बाद 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं। तो दोस्तों इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि ये जो दो वैकेंसी हैं 100% आनी है। अब आप अपने ऊपर कैसे काम कर सकते हैं, क्योंकि UPSI और यूपी लेखपाल का जो सिलेबस है वो लगभग तो सेम है और लगभग अलग भी है, क्योंकि UPSI में मूल विधि आनी है और इसमें ग्रामीण परिवेश आना है। बस यही दोनों टॉपिक इन दोनों में अलग हैं, बाकी सब कुछ सेम है। हाँ, UPSI में मैथ आएगी लेकिन इसमें मैथ नहीं आती है, ठीक है ना। किसमें? यूपी लेखपाल में। यूपी लेखपाल में मैथ तो होती है, रीजनिंग जो है वो यूपी लेखपाल में नहीं आती है। हिंदी आती है, मैथ आती है, जनरल नॉलेज सामान्य ज्ञान मोस्टली यूपी का रहता है, और rural development and rural society यानी कि ग्रामीण समाज और विकास, ठीक है। जबकि UPSI में मैथ रीजनिंग आती ही है, हिंदी भी आती है, और यहाँ पर मूल विधि और संविधान ये जुड़ जाते हैं। तो इसलिए दोनों का सिलेबस लगभग सेम भी है और लगभग अलग भी है, तो इसलिए मैंने दोनों बात ही बोली है, ठीक है। तो इसलिए मैं आपसे यही बात कहना चाहूँगा कि आप अपने ऊपर काम कीजिए। इन दोनों वैकेंसियों को आपको किस प्रकार से मैनेज करना है और किस प्रकार से तैयारी करना है ये ना मैं बता पाऊँगा, आपसे अच्छा कोई नहीं जान पाएगा। देखो, अगर आपको किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करना है तो आप कोई भी मोटिवेशनल वीडियो देखो, वो आप थोड़ी देर के लिए तो मोटिवेट हो पाएँ हो पाएंगे, लेकिन उसके बाद आपको खुद ही उस पर काम करना है। तो इसलिए मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि आप अपने ऊपर काम करो, नौ, नौकरी जो है वो खुद ब खुद आपके पास आ जाएगी। एक जॉब क्यों नहीं ले पाओगे आप? आप खुद बताओ, जब आप इतने समय से तैयारी करते हुए आ रहे हैं तो निश्चित रूप से आप जो है वो एक जॉब ले सकते हैं। बस आपको थोड़ा अपने ऊपर काम करना है, और काम कैसे करना है, आप तो दिन भर का एक टारगेट बनाओ और उस टारगेट को अचीव करो। डेली बेसिस पे यही करते जाओ, आपकी तैयारी इतनी अच्छी हो जाएगी कि आपको खुद पता नहीं पड़ पाएगा कि आपकी तैयारी जो है वो कितनी अच्छी हो जाएगी। और एक प्रैक्टिस सेट किसी भी एग्ज़ाम का आप ज़रूर बनाओ, भले ही चाहे आप रेलवे के एग्ज़ाम का दे दो, एक UPSI का, कोई भी एग्ज़ाम का एक प्रैक्टिस सेट डेली देने की एक आदत डाल लो, तो आपकी जो तैयारी है वो हमेशा अच्छी बनी रहेगी, ठीक है। तो बस इस वीडियो में यही बताना था कि आने वाली साल आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी हो सकती है। बस उसके लिए आपको थोड़ा और थोड़ा अपने ऊपर काम करना पड़ेगा ताकि आप एक नौकरी जो है अपने लिए बिल्कुल सुनिश्चित कर पाएँ। तो दोस्तों फ़िलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।